दुनिया में सबसे लंबा रेल यात्रा का संभवतः सबसे लंबा रेल यात्रा एक ट्रेन स्टेशन से शुरू होती है जो पुर्तगाल के लागोस में है। वहां से आप स्पेन की सीमा को पार करते हुए फ्रांस, जर्मनी और पोलैंड से गुजरते हैं, यूक्रेन में युद्ध क्षेत्र से सतर्क रहते हुए। फिर यात्रा बेलारूस में जाती है, जहां आप रूस के विस्तृत दृश्यों का सामना करते हैं। Moscow के माध्यम से आप पूर्व की ओर चलते हैं, लगभग 6000 किमी का सफर करते हुए। अब दिशा में बदलाव हो रहा है, एक दक्षिण की ओर प्रारंभिक गति मंगोलिया के आकर्षक दृश्यों की ओर संकेत करती है। ट्रेन की ध्वनि जारी रहती है जब आप चीन में प्रवेश करते हैं, जहां आप बीजिंग, एक प्रमुख स्टॉप, का दौरा करते हैं और आगे दक्षिण की ओर जाते हुए यात्रा लाओस में आपको ठहरने का मौका देती है, जहां आप थाईलैंड के बैंकॉक में पैड थाई का स्वाद लेते हैं। इस अद्भुत रेल यात्रा का अंतिम टुकड़ा आपको मलेशिया में ले जाता है और फिर आप अद्वितीय यात्रा को सिंगापुर में समाप्त करते हैं। इस शानदार यात्रा का कुल सफर अठारह सात पच्चीस फाइन किमी है, जो तीन सप्ताह तक चलता है और कुल मिलाकर तेरह देशों के माध्यम से गुजरता है। इस अद्भुत रेल यात्रा पर चलें और आगे के दृश्यों और संस्कृतियों को देखें। हमें देखने के लिए धन्यवाद। हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब करें, akasa space fact चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें और किसी भी संदेह के लिए कृपया टिप्पणी करें।